लेकिन इससे पहले कि हम और आप इसका काम देखें एक रिक्वेश्टर भाई की चानल को सब्सक्राइब कर देने आपके एक सब्सक्राइब से ना मुझे धीर सारा मोटिवेशन मिलता है तो चलो चलते हैं और देखते हैं कि कितना कुछ काम हुआ है बहुत-बहुत धन्यवाद सब्सक्राइब करने के लिए चलो चलते हैं और देखते हैं और यहीं से आज स्टार्ट करने वाला हूं, सताबदी नगर है यह और इस जगह पर कंस्ट्रक्शन का काम किया जा रहा है, यहां पर आरटी इसके ट्रेन रुके गे, जो मेरिट से आएगी तो, जी हां, और मेरिट मेट्रो की भी ट्रेन रुकेगी, इसी वज़े से इस जगह पर एक, दो नहीं, बलकि तीन प्लेट्फॉर्म बनाये जाएंगे, एक मेरिट मेट्रो के लिए, जी और दो मनाये जाएंगे आरटी इस के लिए, और उसी का निर्मान कार यहां पर हो रहा है, यह जो इस्टेशन है दोस्तों, यहां पर कंस्ट्रक्शन कंपनी काम कर रहे ह और उन्हीं की टीम दोरा इस स्टेशन का निर्मान किया जा रहा है, यहां पर कंस्ट्रक्शन के काम की बात करों तो आपको दिखेगा कि स्टेशन की ठीक ऊपर लॉंचर लगाए गया है, जिसकी मदद से लॉंचिंग वग का काम किया जा रहा है, और यहां पर कंस्ट्रक् प्रेटफॉर्म का भी हिस्सा जो है वो लगबग बनकर त्यार है अब यहां पर स्टील के स्ट्रक्शर की मदद से इसके उपर जो सेड डालने का काम है वो किया जाएगा इस स्टेशन से जब हम और आप बढ़ेंगे परतापूर की तरफ हम और आप बढ़ेंगे आगे गाजियाबाद की तरफ तो आपको दिखेगा कि यहां पर लाइंग के ऊपर कंस्ट्रक्शन का काम कंप्लीट हो चुका है और इस स्टेशन से तक क्रीबन 200 मिटर आप आगे जा लिए है वैसे मैं आपको बता दू कि यह हिस्सा 2025 में स्टार्ट होना है इस्टेशन से जब आप आगे बढ़ेंगे मेरट की तरफ मोधीपूरम की तरफ तो आपको देखेगा कि यहां पर पिलर निर्मान का जो कार है वो किया जा रहा है और साथ ही साथ यहां पर आपको ए इस आराटीएस के स्टेशन से आगे चलते हैं दोस्तों देखते हैं कि कितना कुछ काम हुआ है वैसे यहां पर आगे बढ़ोगे तो आपको दिखेगा कि जो पिलर का हिस्सा है ना उसको कर दिया जा चुका है दोस्तों यह जो लॉंचर आपको दिखाया था इसी की मदद स आपको पूर आपको गाजियावाज से लेकर नेरट तक की है जो पूरा रोड है जिसपर इन्होंने कीका क्याँ किया है जहाँ जहाँ से यह road के उपर गुजरा है उन सभी road को यह बना कर देंगे जी और इसका construction के काम in fact start भी हो चुका है यहाँ पर एक elevated part है यानि कि फ्लाइवर है और उस फ्लाइवर के ठीक पैलर सो होकर यह line जा रही है फ्लाइवर इसलिए यहाँ पर बनाया गया है क्योंकि नीचे railway line है तो उस railway line को हम और आप cross कर सकें तो इस वैसे road के उपर भी फ्लाइवर बनाया गया है और तो और यहाँ पर जो line है वो भी railway line को cross कर रहे है जो RATS की है यहाँ पर last time जब मैंने आपको काम दिखाया था तो उस वक्त पर launcher था जिसकी मदद से launching work का काम किया जा रहा था ठीक railway line के पास लेकिन आज अगर आप देखोगे भाई तो यहाँ पर launching work का काम पूरी तरीके से complete कर लिया जा चुका है जी railway line के ठीक उपर प्लायर वाले हिस्से को जब क्रॉस कर जाओगे दोस्तों तो यहाँ पर भी आपको दिखेगा कि एक launcher लगाए गया है यह वह launcher है जो की railway line के उपर लगाए गया था कुछ वक्त पहले ना उसी launcher की मदद से यह सारा elevated पार को करनेक करने का काम किया गया है और in fact अभी भी किया जा रहा है एक pillar को दूसरे pillar से करनेक करने का काम, launching work का काम और वही करते विए आपको यहाँ पर टीम भी नजर आ जाएगे बहुत ही विशा लॉंचर है जो की यहाँ पर LNT ने लगाया है और इस लॉंचर की मदद से launching work का काम इस वक्त पे भी किया जा रहा है दोस्तों जहाँ पर यह launcher लगाया गया है उससे जब आगे बरेंगे तो आपको दिखेगा कि यहाँ पर heavy heavy pillars बनाया जा रहा है और in fact आपको station का structure भी दिखेगा जो की बनाया जा रहा है और वैसे मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर यह जो station बनाया जा रहा है दोस्तों इस station पर RITS की train जो है वो नहीं रुखेगी इसके बाद जो station आएगा न उस पर रुखेगी तो पहले इस station की बात कर लेते हैं यहाँ पर यह जो station बनाया जा रहा है यहाँ पर made at metro के अंतरगत यह बनाया जा रहा है यहाँ पर देखेंगे तो pillars तो आपको देखेंगे कि ज़्यादा तर हिससे पर बन चुका है pillar cap का भी लगबग काम जो है वो ज़्यादा हिससे पहुच चुका है अभी यहाँ पर जो काम किया जाना है वो pillars के ऊपर आई-गेडर्स का जो काम किया जाना है किया जा रहा है और साती साथ यहां पर आपको दिखेगा कि स्टेशन का जो स्ट्रक्चर होने वाला है जैसे कि प्लेट फॉर्म का हिस्सा और साती साथ। ओंट कोर्स का एरिया उन्स बहुआ पर झाल झाल इसके बाद जब आगे आप बरेंगे तो आपको देखाए कि धीरे धीरे यह जो लाइंग है वो नीचे के तरफ हो रही है डाउन हो रही है क्योंकि इसके बाद यह अंडर्गाउन हो जाएगी लाइंग अब आप सोचोगे कि अंडर्गाउन क्यों बना रहे है वैसे अंडर्गाउन बनाना सबसे कोश्टली होता है क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आप ठीक मेरट के बीचो बीच आज चुके हो और इससी वज़े से यहाँ पर जो स्टेशन का निर्मान किया जा रहा इसका नाम भी है मेरट सेंट्रल यहाँ पर आरटी इसके ट्रेन जरूर रुकेगी दोस्तों और यह स्टेशन जो होने वाला है यह अंडर्गाउन होने वाला है और इसके बाद का जो स्टेशन होने वाला है बेगमपुल वो भी अंडर्गाउन होने वाला है और यहाँ पर तो बहुत घनी अबादी है, तो यहाँ पर concrete का structure बराने के लिए इनके पस ज्यादा space था नहीं उपर, इसी वज़से line को जमीन के नीचे डाला गया है, ताकि यहाँ से आसानी से RITS की जो train है अपने speed को maintain करते हुए आगे की तरफ चली जाए, इसी वज़से आपको यहाँ प कॉन के द्वारा ही यहाँ पर underground वाले हिस्से पर construction का काम किया जा रहा है, in fact वैसे आपको बता दूँ जो tunnel बनाने का जो काम है, वो लगभग पूरी तरीके से complete हो चुका है, तो इससे आगे का मैं हिस्सा आपको दिखाता हूँ, जहाँ पर यह elevated हो जाता है, तो वो हिस्सा भी दिखाता हूँ कि उस पर कितना कुछ काम हुआ है, तो उससे क्या होगा ना कि इसके पूरे हिस्से का construction का update आप देख लोगे, सो फाइनली इस जगह से फिर यह जो लाइं है ना दोस्तों, यह आपको दिखेगा, कि elevated हो गया, मतलब पिलर के उपर आ गया है, अभी क्या है ना, यह मिरट कैंट का एरिया है, तो इस वज़े से मैं यहाँ पर ड्रोन फ्लाई करके तो आपको नहीं दिखा सकता है, लेकिन हाँ, मैं आपको ड्राइव करके ज़रूर दिखा सकता हूँ कि कितना कुछ काम हुआ है, और वैसे यहाँ पर सामने आपको अब एक स्टेशन भी देखने को मिलेगा, वैसे यह स्टेशन जो है, इस जगह पर भी मेरट मेट्रो की ही सर्विस आपको मिलेगी फिलाल तो, और इसी वजह से इस्टेशन का जो आप देखेंगे, जो निरमान किया जा रहा है, और सअधिता स्टेशन जो यहाँ पर बनाये जा रहा है, वो आपको दिखेंगा, कि यहाँ पर उसके पिलर तो बनकर तयार हो चुके हैं, और in fact, इस्टेशन के इस्टेशन में भी अच्छा क पिलर निर्मान का कारे किया जा रहा है जी यूसिप का पिलर है यह और उसी पिलर को बना रहे हैं यहां पर कीड़ के फिलर के यहा है जाल деньकात रहे से के के इभ 살 repay जाल तर चया है जाल शचिए की handicा कि प्ल़ काउन है मिलर कि वह तर चांअले बना और टो बना प्हुभ झा İंपनतर के बना रव sao है डाशन झाल 59 अबसिबाँ he जढ झाल 59 अब ही यहां पर भी एक और स्टेशन आपको देखने को मिलेगा यह जो स्टेशन दिखा रहा हूं इसका वैसे तो काम मैं आपको पहली बारी दिखा रहा हूं लेकिन मैं आपको बता दूँ कि इस स्टेशन पर भी अरटी इसके ट्रेन नहीं रुकेगी भाई यह भी यहां पर सर्विस फिल हाल जो मिलेगे आपको वो मेरेट मैट्रो की ही मिलने वाली है दोस्तों यहां पर अगर अगर देखो गे तो इस स्टेशन चा जो पॉं को डिखे अ लोग Посटो उसे के ऊपर आपको अपको कंस्ट्रॉक्शन का काम दीखेगा जो की किया जाना और उसके बाद जो प्लेटफॉर्म का एरिया होने वाला है उसके पिलर निर्मान का कारी हिया जाना है और फिर प्लेट फॉर्म का हिस्सा जो है वो तैयार किया जाएगा यहां से तो यह जो इलाइमेंट का रटी इसका वो राइट की तरफ हो जाता है और यह जो हाईवे है न उसके पैलर से होकर जाए गई हाईवे को जो जरूर करेगा लेकिन इस जगह पर नहीं है अगर यहां पर कराते तो पैलर को और भी उचा करना पड़ता तो इसी से निकाला है तो फायदा ये भी होगा कि इसी तरफ अगर आप देखोगे तो मोधिपुरम की जो जादा तर आवादी है वो हाईवे के राइट हैंड साइड में आपको दिखेगी जो की है और इस तरफ से जाने का फायदा होगा कि पैसेंजर को करने में बहुत आसानी होगी यहाँ पर आपको एक स्टेशन भी दिखेगा जिस स्टेशन के ऊपर कंस्ट्रक्शन का काम किया जा रहा है और जब इस से आगे की तरफ बढ़ेंगे मोधिपूरम की तरफ तो आपको देखेगा कि यहाँ पर पिलर निर्मान का जो कार है वो पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुका है और सिर्फ आपको पचास मिटर बाद ही एक और लॉंचर देखने को में जा आता है जो की यह है और इस लॉंचर की मदद से भी लॉंचिंग आगे की तरफ जा रही है और इस तरह भी देखेंगे तो लगबग जितने भी पिलर से उन पिलर का निर्मान कार जो है वो कंप्लीट हो चुका है और इन फाक्ट मोश्टली पे पिलर कैप का भी काम कंप्लीट हो चुका है अब यहां पर देखेंगे तो इस जगा पर दोस्तो यह जो हाइवे है इसको क्रॉस करके यह लेफ्ट हैं साइड में हमारे लाइन आ जाएगी तो यहां पर हाइवे के ठीक बीचो बीच आप देखेंगे तो पिलर निर्मान का जो कार रहे है वो किया जा रहा है इसी वज़े से तो यहां पर पाइलिंग मसीन देखेगी जिसके मदद से पाइलिंग वक का काम किया जा रहा है और साथी साथ जहां पर इसने पाइलिंग जब हम और आप आएंगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा कि पिलर निर्मान का जो कार है वो लगभा कम्प्लीट कर दिया जा चुका हो और यहाँ पर आपको इसका one of the most important station देखने को मिलेगा जो की है मोधिपुरम और इसी तरब से यह मेरिट में स्टार्ट हो रहा है इसका जो concourse area है न उस concourse area के ऊपर flooring work का जो काम है वो किया जा रहा है और जैसे ही concourse का area बनकर तयार हो जाएगा तो फिर यहाँ पर तयार किया जाएगा प्लेट फॉर्म का हिस्सा जिसका काम अभी इस concourse area के बाद किया जाएगा और इससे जब आप आगे बढ़ेंगे तो इसी तरफ आगे इसका डीपो होगा जो की मोधीपुरम डीपो होगा जहाँ पर जो ट्रेन है ना basically RTS की ये जाकर रुकेगी तो मतलब ट्रेन का ये घर होने वाला है दूसरा एक जो की दुहाई में होने वाला है दूसरा यहाँ पर होने वाला है और यही वो प्रजेक्ट है जिसके मदद से आप दिल्ली से मेरट एक घंटे में आ जाएंगे 82 किलो मिटर एक घंटे में दोहजार पच्चिस पेपर पहे लेकिन ये पहली ऐसी परियोजना है अपनी देश की जो की पेपर पे लिखेवे डेडलाइन से पहले बनकर तैयार हो जाएगी इसलिए चानलों को सब्सक्राइब कर देना मैं आपको दिखाता रहूंगा भाई किस तरीके से इसका कंस्ट्रक्शन का काम किया जा रहा है जी ये था अपडेट दिल्ली मेरट रहा टेस के पैकेस टू का ये जो पूरा हिस्टा दिखाया है ये दो हजार पच्छिस में स्टार्ट होना है लेकिन कंस्ट्रक्शन का काम देखने के बाद आप एस बात का अंदाजा लगा सकते हो कि कब तक ये बनकर तयार हो जाएगा जी यहां इसी तरीके के कंस्ट्रक्शन के अपडेट देखने के लिए बाई चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मैं जल्दी आपसे मिलता हूँ अपना अख्याल लगना जहिंद और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़य करने के लिए बहुत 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 दनेगा इसके इसके बाई झाल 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 झाल